दोस्तो आज मैं आपको भारती अर्थ विवस्ता के विकास में एक बहुती ज़ादा महत्पुन टॉपिक समझाऊंगा जिसका नाम है निजी करण के उपाई इससे पहली वीडियो में मैंने आपको निजी करण के अर्थ को बताया था बहुती अच्छी तरीके से अगर आप वो वीडियो देखना जाते हैं तो आई बटन उन डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरी प्लेलिस्ट दे रखे आप माँ जाके देख सकते हैं आज मैं आपको निजी करण को किस परकार भारे सरकार ने 1991 में नई आर्थिक नीती में पूरे देश में फैलाया इस पे बात करूँगा तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दोस्तों मैं आपको शौट में बताना जाता हूं कि नीजी करण क्या होता है तो देखे बहुत ही सिंपल से बात कि सारवजैनिक उडियोगों को नीजी हातों में देना नीजी करण कहलाता है देखे एक देश की जो अर्थ विवस्था होती है एक देश की अर्थ विवस्था में उत्पादन कारें दो परकार की संस्थाएं यानि कमपनियां करती है एक पब्लिक सेक्टर और एक प्राइविट सेक्टर जब हम पब्लिक सेक्टर में जितने भी हमारे उद्योग आते हैं उन्हें हम नीजी यानि प्राइविट सेक्टर के हाथों में दे देते हैं ताकि उसका परबंदन और माली का अनाहग प्राप कर सके तो उसे ही दोस्तों हम कहते हैं नीजी करन अगर वर्तमान समीक की स्थिति की बात करूं मैं तो आपने सुना होगा कि 119 ट्रेनों को नीजी क उपा जा रहा है तो यह मैंने आपको एक एक्जामपल दिया बहुत सारे एक्जामपल है वर्तमान समय में मोदी गौर्णमेंट बहुत सारे सरकारी उद्योगों को नीजी हातों में बेच रही है जैसे कि आप बहुत अच्छी तहीं किसे जानते हैं आज मैं आपको किया सारजनिक छेत्र का संकूचन किया अब यह वर्ड आपको समझाओंगा मैं कि आखी यह संकूचन का मतलब क्या होता है देखी संकूचन का मतलब होता है कम होना या घटना चुकि देखी एक वर्ड होता है विस्तार विस्तार और इसका पोजिट वर्ड होता है संकूचन संकूचन देखिए विस्तार का मतलब होता है बढ़ना संकूचन का मतलब होता है घटना संकूचन को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जब कोई आर्थिक विकास की यात्रा आरम हुई पंचवर्शी योजनाओं के अंतरगत 1991 में तब सालवजनिक उद्योगों का एक विशेश महत्व था यानि उस समय जो आर्थिक विकास करना था उसका पूरा दार्मुदार किस पर था सालवजनिक शेतर के उद्योगों पर था जिसके वज़े से उनकी संक्या लगातार बढ़ रही थी लगातार बढ़ने से दोस्तों भ्रस्टाचार चोरी लीकेज बहुत सारी जो समस्या आने के वज़े से बहुत सारे सार्विजनिक उदियों 1990 तक आते आते बहुत जादा घाटे में चनले लगे जिसके वज़े से भारत सरका को उन्हें प्राइविट हटों में क्या करना करना पड़ा बेचना पड़ा तो सबसे पहला उपाए भारा सरकार ने ये किया कि जो 1990 तक जितने सारजनिक उध्योग थे कि कम कर दिया या उसे ही कहते हैं सारजनिक छेत्रों का संकूचन उमेद करता हूँ आपको यहे चीज 올गे ग्रवंगी दूसरी बात करते हैं कि साल्वजनिक छेतर के उद्योगों को या उद्गञों में सरकार का Whi-niveš अब देकि इसमें भी दूवरर है एक होता है मदिश और एक होता है मतलब है वी निवेश, अब देकि निवेश और वी निवेश का मतलब क्या होता है, निवेश को समझते पहले, जब एक देश की सरकार अपने देश की अर्थ व्यविस्ता में कोई भी सारजनिक छेत्र का उद्गम लगाती है, यानि उद्योग लगाती है, उसे हम कहते हैं निवेश, जिससे देश की अर्थ वैविस्ता में लोगों के लिए रोजगार पैदा हो, देश की रास्तिया हो, और एक और बहुत बड़ा उपदेश्य होता है दोस्तों, जो नीजी कंपनिया मोटा लाप कमा रही होती है, फाइदा लाप कमा रही होती है, उनके साथ प्रतियोगीता कर करके समाज को उचीत धर पर वस्तों तता सेवाँ को प्रबंद करा सके, ये सालजनिक उद्योगों को लगाने का उपदेश्य मैंने आपको बताया, और मैंने आपको बताया निवेश क्या है, जब भी एक देश की सरकार अपनी आई में से पैसा खर्च करके सालजनिक उद् करती है, उसे हम निवेश कह सकते हैं, इसकी ठीक उल्टा, वी निवेश, डी इस इन्वेस्मेंट, ये इन्वेस्मेंट है, ये इन्वेस्मेंट है, वी निवेश, अभी आप अगर आप बरतमान समय की बात करें, तो वी निवेश पर ही फोकस है, मोधी गवर्मेंट का, एरलाइन, एरलाइन भी इस दी, ठीक है, रेलवे, 119 रेल, रेलवेज की प्राइविटाइजिशन करती जारी है, और बहुत सारे एरपोर्ट हो गए, हमारे प्लैटफॉर्म हो गए, बहुत सारे आपने देखा हुआ, डी इंवेस्टमेंट करती जारी है, यानि सारजनिक छे अगर आप देखें, वी निवेश, बहुती बुरी चीज है अगर वरत्मान इस्तिती में देखा जाए, बट उस समय, 1901 की टाइम पिरेट की अगर मैं बात करूँ, उस समय ये करना जरूरी था, क्योंकि बहुत सारे ऐसे उद्योग थे, जो लगातार घाटे में चल रहे थ थे, वो आर्थिक लाब नहीं दे रहे थे भारत सरकार को, जबकि वो आर्थिक बोज बनते जा रहे थे, ठीक है, बट अभी की बात करें, तो मोधी गवर्मेंट ने ऐसी कंपनीज भी बेग दी है, ऐसे उद्योगों को भी बेज दिया है, जो फाइदे में चल रहे थे, त तो 1991 तक भारत में आर्थिक संकट उत्पन हो गया था, और उसका जो सबसे बड़ा विलेम था, वो सारवजनिक छेतर के उद्योगी थे, मेरे दोस्तों, और सारवजनिक उद्योग के जो छेतर थे, उनको कर दिया गया था, पर एक बात मैं आपको बताओं, तो ये हमारे व मैं एक बारी पढ़ देता हूं, ये वो ऐसे नो उद्योग हैं, और भी कुछ छोटे मोटे उद्योग हैं, जिने भारत सरकार के नव रतन कहते हैं, और इनकी तुनला विक्रम अदित्ते, जो महराजा थे, उनकी जो दरवार में नो व्यक्ती थे, जिने नव रतन कहा जाता था, तान सेन, आपने सुना होगा, तान सेन, कालिदास, बहुत सारे ऐसे थे, उनके नो प्रतन थे, विक्रम अदित्ते, तो ये नो उनी से इनकी तुनला की जाती है, क्योंकि भारत का जो आर्थिक विकास हुआ, 1950 से लेकर 90 के बीच में, इनका बहुत बड़ा योगदान रहा, ये भी आर्थिक हाटे में ही चल रहे थी, इन्हें भी गॉर्मेंट उस समय भी डी इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे थी, बट बहुत ज़्यादा विरोध हुआ इनका, जिसके वज़े से अब इन्हें अंतर राश्टी इस तर के उदियोगों को बनाने की तियारी की पहली जा रही है, तो एक पारी मैं नाम पढ़ देता हूं, इंडियान ओयल कॉर्पोरेशन, भारत पैट्रूलियम कॉर्पोरेशन, ओएल और नेच्रूल गेस कॉर्पोरेशन, इस्टिल अथर्टी ओफ इंडिया लिमिटेट, भारत हैवी एलेक्ट्रोनिक लिमिटेट, इ क्या कर दिया गया था नीजी हातों में बेज दिया गया था जिसे कि भारत सरकार ने 1991 में जो नीजी करण को था बढ़ावा दिया था उस समय जभरत थी उस समय हमें विदेश से भी मतलब मतलब फोर्स किया जा रहा था क्योंकि हमने वर्ल्ड बैंक और अंतराश्य मुद्रा कोश्य उनको वादा किया था कि हम अपरे देश में निजे करन करेंगे यानि जो उदियोग जिन पर भारा सरकार का एकदिकार है अब उसको भी नीजी लोगों को यानि नीजी उदियोग पतियों को उन्हें करने की अनुमती दी जाएगी ऐसा उस समयता मट अभी कोई ऐसा दबाब नहीं है अभी तो आर्थिक संकट से बढ़ने के लिए क्योंकि 2014 के बाद आपने देखा है कि किस परकार बहुत बड़ी मंदी आई है हमारी अर्थ विवेस्ता और दसमलर चार्ज संतिंग थी आर्थ के अराउंड थी जो एक्सप्यक्ट की जा है तो मैं किसी भी दल को ब्लेम नहीं कर रहा है बड़ यह जो भी हो रहा है यह बहुत बुरा हो रहा है मेरी नजर में तो आपको वी निवेश भी समझ में आ गया है क्योंकि निवेश जब एक गौवर्मेंट क्या करते है सारजनी को दियोग लगाती है उसे हम निवेश कह माध्यम से भी 12 सरकार के दुआरा 1901 में निजी करेंट को बढ़ावा दिया गया अब बात करते हैं सारजनिक उद्गमों के शेरों की भिक्री यह तीसा टूल था आप जानते हैं बहुत अच्छी तरीके से कि भारत में शेर मार्केट है आप जानते हैं शेर मार्केट शेर बजार जिसे आप कहते हैं जिसमें हमारे दो आ जाते हैं एक आती है हमारे NSC यानि National Stock Exchange और एक आती है BSE जिसे हम Bombay Stock Exchange कहते हैं यहां पर भारत सरकार नहीं क्या किया जो गौर्मेंट कंपनीज थी जो गौर्मेंट क्याते हैं उदियोग थे उनकी शेरों की क्या कि की गई आ है अगर मेरे पास Reliance Company का अगर एक शेर है तो मैं उस कमपनी का मालिक हूँ मेरे पास आना हग है वैसी मैंने Midwest मेने संहागता हूं वो जो board है उस company का वो संहान रहा है बट बान माले का हाना हाथ मेरा है च्भान के मेरे पास शेर सह थो एसे भी हमने में अंजी करणं को बढ़ कोई चीज तो मुझे आप कमेंट में जरूर लिकें मैं आपका अंसर जरूर दूंगा मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में जै हिंद जै भारत